2024 से पहले गठबंधन हो रहा एक, बीजेपी को हराने के लिए नेताओं ने मिला लिए हाथ। चुनाव के बाद तय होगा पीएम पद का दावेदार। देखिए हमारा 2024 पर महामंथन, जो बताएगा बीजेपी और गठबंधन के जीत हार का पूरा गणित। आगामी चुनाव को किसी भी सूरत में विपक्ष अपने पक्ष में करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रहा। मौका कोई भी हो, महागठबंधन बीजेपी को आड़े हाथ ले रहा है, जिसमें कभी मंच पर खड़े होकर बीजेपी की खामियों को गिनाता है तो कभी अपने सभी फैसले बाद के लिए छोड़कर अभी एक हो जाओ ये फरमान सुनाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि वो किसी भी हाल में राज्य और केंद्र की सत्ता को बीजेपी से छीनना चाहता है। जहां एक और कुछ क्षेत्रों में नगर nikay chunav करीब हैं, तो 2024 के लोकसभा चुनाव में भी अब देर नहीं बची है। ऐसे में महागठबंधन का एक हो जाना बीजेपी के लिए घातक साबित होगा। जैसा कि चुनाव के करीब आते ही विपक्ष एकजुट होने लगा है और विपक्ष को एकजुट करने का नेतृत्व बिहार के मुख्यमंत्री और जदयू नेता nitish kumar कर रहे हैं। यही वजह है कि वे लगातार विपक्ष के सभी बड़े नेताओं से मुलाकात करने के लिए पहुंच रहे हैं। इन्हीं सबके बीच इसी सोमवार को nitish kumar ने स्पष्ट किया है कि वो सिर्फ विपक्षी दलों को एकजुट करने में लगे हैं। इसको लेकर नीतीश ने यह भी कहा है कि वो पीएम पद के दावेदार नहीं बनेंगे। दरअसल नीतीश का कहना था कि मैं एक बात साफ कर देना चाहता हूं कि मुझको पीएम फेस नहीं बनना है, हम सिर्फ मिलकर काम करेंगे। अभी हाल ही में बिहार के CM nitish kumar deputy CM Tejashwi Yadav के साथ कोलकाता पहुंचे और पश्चिम बंगाल की सीएम mamta banerjee से मुलाकात की। उसके बाद दोनों नेता लखनऊ पहुंचे और सपा अध्यक्ष akhilesh yadav से बातचीत की। इस बातचीत के बाद नीतीश और akhilesh yadav ने एक संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसमें nitish kumar ने विपक्षी एकता की बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि देश को आगे बढ़ाने के लिए सब लोग ज्यादा से ज्यादा पार्टियों की राय एक हो जाए, इसी काम में लगे हैं। जिस तरह से शासन हो रहा है उसमें कोई काम नहीं हो रहा है, सिर्फ प्रचार प्रसार हो रहा है। ऐसी स्थिति में अधिक से अधिक पार्टियों के साथ बातचीत चल रही है। उसी सिलसिले में आज हम लोगों ने बैठकर बात की है। हम लोगों ने तय किया है कि ज्यादा से ज्यादा पार्टियों को देश में एकजुट करें, मिलकर काम करेंगे ताकि ये देश आगे बढ़े और देश को बीजेपी से मुक्ति मिले। जिस तरह से अब nitish kumar भारत को बीजेपी से मुक्त कराना चाहते हैं, कुछ उसी तर्ज पर rahul gandhi ने भी भारत जोड़ो यात्रा प्रारंभ की थी ताकि भारत को बीजेपी से मुक्त किया जा सके। दरअसल rahul gandhi ने बीते साल 7 सितंबर को तमिलनाडु के कन्याकुमारी से भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी। 136 दिनों की इस यात्रा में राहुल ने जनता से सीधे संपर्क किया। इस यात्रा में राहुल ने भारत के कोने-कोने तक जाकर अपनी राय कही और एक बड़ा जनाधार अपने पक्ष में कर लिया। लेकिन इस यात्रा में mamta banerjee और akhilesh yadav को भी निमंत्रण दिया गया, लेकिन वो शामिल नहीं हो पाए, जिसके पीछे वजह कुछ भी हो, लेकिन लोग ये अंदाजा लगा रहे थे कि विपक्ष की एकता तितर-बितर है। लेकिन ऐसे में nitish kumar का आगे आकर मोर्चा संभाल लेना और किसी भी हाल में महागठबंधन को फिर मजबूत करना ये संकेत करता है कि 2024 के चुनाव को लेकर मुकाबला जबरदस्त होगा। Bureau report, PDN news.